तो इंडियन बाइक ड्राविंग 3D की शहर में मैंने धूर निकाला है इतने छोटे छोटे डैनेसोर को जो के सिर्फ देखने में ही काफी छोटे वरना है ये काफी खतरना का और तो और ये खाने में सिर्फ नौन मेर्ची खाते हैं और मैंने इसको कैसे ढूंडा जानती है आ जो के ये सिर्फ छोटा सा देखने में ही लग रहा है ये डैनेसोर का बच्चा नहीं बलके ये इतना बरा ही होता है ये डैनेसोर और इसको इस बंदे ने जो के चारो तरफ से गेर रखा है और ये इसको एकस्पेरिमेंट के लिए भेजने जारा जिसके लिए इसको बेचन होने देना चाहिए मुझे जल्दी से जाकर के उस डैनेसोर को बचाना चाहिए क्योंकि यार ये जो है ने इतनी अनोखी चीज को यार मार देगा तो कोई फाइदा नहीं है और अगर मैंने इसको ले लिया तो यार मैं काफी चोटे डैनेसोर को मरने नहीं दे सकते यार ये काफी अच्छा देखने में लग रहा है तो मैं मुझे जो लोकेशन पहला जो दिख रहा था वो इसी जुरासिक पार्क के अंदर का था जो के इस जंगल के अंदर कहीं पर भी वो हो सकता है वहां का ठीक से लोकेशन भी मुझे नहीं पता है तो मैं चलता हूँ इसके अंदर और इस जंगल के अंदर जो हैने बहुत सरे बड़े बड़े डैनेसोर जो के काफी खतरनाक है अगर उसने मुझे देख लिया तो वो मुझे जल्दिस जल्दी मार देगा तो यार मुझे इन सब से बचते हुए किसी तरीके से उस जगा को ढूरना है जहां पर वो बंदा इस छोटे से डैनेसोर को घेरे हुआ है और वो इसको जो के बेचने के लिए जा रहा है और उसमें इसकी मौत भी हो सकती है यार क्योंकि वो इस पर एक्सपिरिमेंट करने वाला है और एक्सपिरिमेंट अगर किया तो यार इसक जान भी जा सकती है तो मुझे इसको बचाना पड़ेगा और वो बंदा जो के इस जंगल के अंदर कहां पर इस डाइनेशोर को छुपा रखा है तो मुझे वो जगा ढूर ना है यार इतने बरे जुरासिक पार्क के अंदर मुझे अब तक लगबग 10-15 मिनट से घूम रहा और भाई काफी दिर लगबग आदे घंटे से हो चुके गाईज और अभी तक वो मुझे नहीं दिखा है जो के सामने मुझे ऐसा लग रहा है कि मैं इस साइड अगर घुमा तो मुझे मिल सकता है यार इस साइड चलते हैं और ये रहा वो गाईज यही वो ट्रक है जिसके उस पार होगा ऀसाइड मुझे लगता क्यूके यहाँ पर वो जो पिंजरा था नहीं है और वो बंदा भी नहीं है तो यार उस तरब भी गैज वो नहीं है मैं काम करता हूं इसकी कार के अंदर जा कर देखता हूं इसके टड़क के यार इसके अंदर तो दो दो आईफोन र लिया है और एड्रेस भी मुझे पता चल चुका है कि वो कहां पड़का है तो चलते हैं फिर यार उस बंदे को डूरते हैं जो के मुझे लगता है कि वो अपने घड़ पे इस छोटे से डैनसौर को ले गया है या तो फिर एक्सपेरिमेंट के लिए बेच भी दिया होगा दिया होगा तो तो मैं उझे लोकेशन तो यही का था यही वो पिला घर है जिसके जुकेशन और एड्रेस इसके कारड़ पर था तो मैं यहां पर आ चुका हुझे यहां पर कोई दिख भी नहीए तो मैं जल्डी से इस घर के अंदर चलता हौँ और धूरता हूँ उस दैनस पर कुछ भी नहीं है यार तो मतलब यहां नहीं है सामने कुछ दिख रहा है एक और कमरा यहां पर उपर है यार यह तो बातरूम लग रहा है यहां पर भी नहीं है तो यह नीचे चलके जल्दी से डूरते हैं यार नीचे साहथ से होगा तो मुझे नीचे मिल जाएगा तो य लेकिन यार ये दोनों आ चुक है भाई ये लेडी और ये बंदा वो बही है यार जिसने इस डैनेसोर के बच्चे को गन से एकदम घेर रखा था मैं इसको नहीं छोरने वाला हूँ यार ये इतनी अनोकी चीज को बेस्ट मतलब मारने के लिए जा रहा था यार मैंने इसको मा करता हूँ यार कहां पर है भाई मुझे लगता पूलीस भी मेरे पीछे आ चुकी है पूलीस भी मेरे पीछे आ चुकी है क्योंकि यार मैंने इन दूनों को मार दिया है तो मैं काम करता हूँ इस देवार की पीछे जागर के छूप जाता हूँ तो मैं इसके पीछे चुप पढ़ जा और यार अंदर छुप जाता हूं थोड़ी देर अगर मैं यहां रहा हूं तो पुलिस वाला तो फानली चला गया यहां से मैं चलता हूं इसके घर के पीछे गहरे जैयार मैंने यहां देखा ही नहीं था और यह रहा वो चोटा था डाइनसोर जो को देखने में काफी जादा जख्यमी भी कर दिया है क्योंकि यह बंच पिंजरे के अंदर काफी दिनों से है और इन लोग ने इसको खाने के लिए भी कुछ भी नहीं दिया है तो मुझे इनके खाने का भी इंतजाम करना पड़ जागा पहलो तो यार मैं इस पुलिस वाले से बच्च हू और मैं यहां से यह देख लो यहां पर भी पुलिस वाले आ रहे हैं यहार काफी दिनों के बाद मैं अपने घर पे आया हूँ जो के डाइनसोर को मैंने ले लिया है और इसको मैंने काफी जादा खिला करके तगड़ा भी कर दिया तो यह रहा वो डाइनसोर जो के देख सकत और ये देख लो मेरे पीछे आने लगा तो यार मैंने इसको अभी रख दिया अपने घर के अंदर और अब मुझे एक और डाइनसोर का लोकेशन पता चला है जिसको मुझे लाने के लिए जाना है क्योंकि यार उसको ना बहुत उची बिल्डिंग के ऊपर बहुत सारे जंग जंगली कुत्तों के बीच तो यार मुझे इसको जल्दी से बचाना पड़ेगा वरना यार इस जंगली कुत्ते के कोई ठीकान नहीं यार ये इसको कभी भी हमला करके मार सकता है तो यार मुझे जल्दी से जल्दी जाना है और उस डाइनसोर के बच्चे को बचाना पड़ है और इसको मैं खुद का ही एक पाल तू पैट बना लूँगा और यार मुझे जो के इतनी उची बिल्डिंग के ऊपर कैसे जाना है वो भी मुझे देखना पड़ेगा तो यार इसका कोई न कोई तो रास्ता होगा ही जहां से ये ऊपर गया है या फिर इसको कोई इतनी ऊप रख के आचुका है क्योंकि या इतने सारे डॉग जो एं वह इसे नहीं जा सकते हैं और इतने वह इपर ये बिल्डिंग के टॉप पर और पहुँच चुका हूँ यार ये कहले किन एक चीद दिक्कत हो चुके मेरी थार यार अटक चुका है यहां पर थार मेरी पूरी तरीके से अटक चुका है जिसके लिए मुझे अपनी बाइक लेना पड़ेगा और मैंने अपनी सूपर देख लोगाई एकदम अच्छी से आ चुका है इसके उपर यहां से मुझे रास्ता पता चल चुका है क्योंकि एक रास्ता जो यहां पर भाई पास पहुँच चुक है यार बस यह रहा यह कंटेनर के उपर जंप और यहां पर भी एक रैंप है और इस रैंप से मुझे लो पहुंच यह भाई यहां पर अगर यह नहीं रहता था मैं नीची गिर सकता था और यहां से मुझे इसके उपर कुदाना इस बिल्डिन्ग पर और इस बिल्डिन्ग से यहां पर यह रा रैंप इसके ऊपर और यह कंटेनर पर बास पहुत चुक्ट है सामने Finaly रेंप जो क इतने सारे डॉग जो के जंगली भाई सब को मैं मारता हूं कि ये मेरे उपर कभी भी अटेक कर सकते हैं और यार मुझे काट भी सकते हैं तो मुझे इतने सारे डॉग को जल्दी से मारना पड़े यार एक कुता मेरी तरफ ये कब से गुर्रा में इसको पहले मारता हूं यार क काफी देर मैंने ढूरा तो ये कुट्टे के नीचे पूरा दब चुका था यार काफी जादा जखमी भी हो चुका है तो मैं इसको यहां से उठाता हूं और चलते हैं घर की तरफ यार कितना चोटा सा डानसोर और केतना अच्छा लग रहा है यार तो मैं इसको लेकर के अपन उपने डिक्की में जो के काफी सरे कुटे को जो मैंने मारा था उसको भी रख लिया है क्योंकि यार इस डाइनसोर को मुझे खिलाना है उसके यहीं पर भाई वो इलतों ले नहीं गया है तो अब मैं इसको डिकी से बाहर निकलता हूं और अपने घर में रखता हूं तो यार देख लो दोनों डाइनोसोर काफी कतरनाक है और एक डाइनोसोर इसको देख लो बहुत सारे जखम जो के इसके सरीर पढ़े यार मुझे लगत का इंतजाम करना पड़ेगा जो के लोकेशन मेरे मोबाल में पता है एक और यह रहा वो होर्स यार यह सूपर होर्स इसको मुझे लाना पड़ेगा यह गोड़ा जो दिख रहा है और इस घोड़े को लाने के लिए मुझे बहुत जादा है उची बिलिंग पर जाना पड़ यह रही मेरी सूपर बाइक और मैं इसको लेता हूँ और फिर चलते हैं यार जल्दी से उस कंटीनर के उपर क्योंकि यार मेरे जो डाइनसोरे चोटे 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 यह सब काफी जादा बहुके यार इसको खाना चाहिए और मुझे इसके खाना का इंतजाम करना क्या चोटे चिफ् देखने में है बात वहा कि खाने में में काफी जादा है यार काफी जादा ये लोग कहते हैं अतनी दिनों में जल्दी ये लोग बरे यह होते जारे हैं मुझे लगता है यार यह जो है जादे से जादे बड़ा नहीं होगा लेकिन यार इसका जो है एल्थ काफी जादा अच्छा है स्ट्रॉंग है यहां से मुझे जंप करना इस कंटेनर से वस पॉर्फेक्ट और यार मुझे मैं यहां पर तो आ चुका हूं और यहां से मुझे उस बिल्डिंग जाना है नहीं यह बिल्डिंग पर आड़ जाऊँम ग्मैं और वहां से मुझे नीचे उतरणा है और यहां से मुझे नीचे जाना है यह रास्ता मुझे दिख रहा है यार मैं गलत जगा पर आ चुका हूँ भाई गाईज मैं गलत लोकेशन पर फिर से आ चुका हूँ मुझे यार यहां नहीं जाना था भाई यार नीचे जाना है अब यार रास्ता मुझे किलियर समझ में नहीं जाना है कि मैं गलत जगा पर आ चुका हूँ मुझे कुछ समझ में नहीं आ रहा यार मुझे एक चीज तो लग रहा भाई मुझे यहां नहीं जाना था गाई मैं गलत लोकेशन पर आ चुका हूँ मुझे यहां से बापस जाना पड़ेगा यार मुझे बापस से फिर से मुझे लगता चरना परेगा वस यार आराम से वस नीचे ना गिरूँ अब भाई फिर से नीचे गिर चुके यार मुझे फिर से यहां पर आना पड़ेगा यार मैं गलत लूकेशन पर आ चुका हूँ था क्यूंकि मुझे बिल्डिंग के उपर जाना ही नहीं था भाई बात-बात के चक्र में मैं गलत आ चुका हूं मुझे फिर से उस कंटेनर के उपर चरहना पड़ेगा अपनी बाइक तो यह मैं नीके ता आ चुका हूं मुझे फिर से उसके उपर चरहना पड़ेगा यह रहा वो रैम जिसके उपर मैं गया था मैं इस यह टर्निंग के कारण मैं उस कंटेनर से नीचे गिर गया और फिर से मुझे यहां पर अब चड़ना पड़ेगा और भाई यह रहा देख लो यहां से मुझे लेफ्ट जाना उस कंटेनर वाले एडिया पर टॉप बिल्डिंग पर मुझे नहीं जाना यार क्योंकि वहां में और वहां पर तो होर्स है ही नहीं यार क्योंकि यहां पर मुझे यह देख लो यहां से रेड गिर जाना है और यार बच चुके है तो यहां मैं आ चुका हूं और यहां से मुझे इस सार जाना है और यहां से मुझे उस बले वो जो सामने दिख रहा है राउंड वाला यार उसके उपर अगर मैं गया तो वहां से में गिर सकता हूँ यहां से जाने का दो रास्ता है तो यह वाला रास्ता मैं लेता हूँ और यहां से जो है ना थोड़ा दूर तो पड़ेगा मगर अगर मैं उस सेट से गया तो काफी ज़दा खातरा है क्यों कि आर मैं नीचे भी गिर सकता हूँ वहां पर से और मैं अगर यहाँ पर से जाता हूँ तो यार गिरने का कोई चांस नहीं वस थोरा मुझे टाइम लगएगा दिये देखलो यहाँ पर मैं आ चुका हूँ और यहाँ से यह रासता जो द מד expectations यहाँ पर हेलीकॉपटर भी था जिसको मैंने ट्राइक किया और बहुत सारे जेट पैक उस और मैंने ट्राइक किया यार उस जगह पर यानि के जाहे नहीं राय यह लोग उड़ लोग क्यूं नहीं रहे यार ुजही है समझ में यह झार यह अब मुझे वहाँ पर कुछ दीख रहा है भाई यार यह क्या चीज है भाई यार वहाँ पर मुझे एक ब्लेक कलर का कुछ दीख रहा है वो भी दो-दो दीख रहा है यार यह क्या चीज है भाई अब यार यह तो जेट पैक है यार यहाँ पर रखा हुए जेट पैक और वो ह और यहां पर आ चुका है और वो मुझे उस वाले कंटेनर के ऊपर का लोकेशन दिख रहा था मैं सही आ चुका हूं जिसके वजह से मुझे पता चल चुका और यह देख लो यह होर्स को मैं नीचे भी अगर कुदा दू नगाई तो इसको कुछ भी नहीं होने वाला यह देख घरड़े यह मैं पहली दफाहर चल रहा हूं यह देख सकते हुझा काफ़ी ज़ादा मज़ा रहा है यहर सूपर होर्स और सूपर जम्प इसका बहुत खतरनाक और काफ़ी ज़ता मज़ा भी आ रहा होर्स को लेकर के तो चलते हैं सको जलदे चलती घर लेकर के भाई काफी जासाफे था और रहे था और यह और मैंने इसको ह्ट हर लग जाए लेइस पर मुझे इसको मारना पड़ जा गयार क्यांकि तो मैंने इसको मार ते और हम एसका कं खाना दिया और यह लोग कितनी तीज में का रहे हैं यह कितनी अच्छी चेस को लग रही है तो इन दोनों ने काफी दिर खाना खाते ही खतम कर दिया तुरंट थी यार और देख लो अब दोनों में फाइट होने जा रहा है यार देखते हैं कौन जीता है भाई यह देख लो लरना इस्टाटो भाई यार देख लो स्पाइनों तो हार चुका है यार स्प कोई नहीं उनको स्थ खाना खिलाना पड़ेगा मानस खिलाना पड़ेगा तब जाकर के वो ताकत वर्द के और वो टी येक्स को हरा सके देखलो ये काफी दिनों के बाद आप दूनर में हो चुक़ ये खतर माशी फाइड्नगल नहीं कौन जीता र fen경 primal ETF कёensing er ती टीजेक्स इस वाले राउंड में हाड़ चुका है तो यार देख लो काफी जादा मज़ा आए वैसे इन दोनों के फाइट में तो आज के ट्रेनिंग में में इस डोनों का इतना यह वैसे काफी जादा माज आया यह इस मेहनों से जेत चुका है और टीर एक सार चुका यह तो भाई देख लो चलते चलते ठोकर लग चुक भाई कैसा फ्लोर लगवाद चुका हूं तो इसको भी ठीक करना पड़ जागा यह वैसे आप लोगों को वीडियो कैसे लेगी वीडियो अच्छी लेगी तो लाइक कर देना मेरे चैनल पर ने हो तो सब्सक्राइब कर देना ऐसे मज़दार इंडियन वाइक डैविंग 3D की वीडियो देखने के लिए आपको मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में तब तक लिभाई बाई